Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet number 12 subject science class tenth, हमारी डेट सेकेंड ऑफ अगस्त के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में आपको वॉल्यूम है वो थोड़ी सी कम लग सकती है क्योंकि तबीयत थोड़ी सी डाउन है, तो मैं तेज़ नहीं बोल रही हूँ, धीरे धीरे ही बोल रही हूँ। तो अगर कोई प्रॉब्लम हो पहले तो आप अपने आंसर्स लिख लेना आज के लिए, ठीक है। बाकी कोई डाउट होगा तो हम अपना संडे को या फिर किसी और दिन उसको कंप्लीट कर लेंगे, अगर नहीं समझ आएगा तो आपको, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस। तो केमिकल रिएक्शंस क्या होती हैं? देखो, वो प्रोसेस जिसके अंदर एक नया सब्सटेंस बनता है, नई चीज़ बनती है with new set of properties, जिसकी नई प्रॉपर्टीज़ अपने नए गुण होते हैं, ठीक है। जो are form from one or more substances, जो एक या एक से ज़्यादा सब्सटेंसेस से मिलकर बना होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? केमिकल रिएक्शन। तो ये जो सारा प्रोसेस होता है, नई चीज़ बनना पूरा एक दो चीज़ों से, ठीक है, और उसके नए गुण आना, इस पूरे प्रोसेस को केमिकल रिएक्शन बोलते हैं। जो सब्सटेंस जो केमिकल रिएक्शन में पार्ट लेते हैं वो होते हैं रिएक्टेंट्स, ठीक है। और जो सब्सटेंसेस बनते हैं केमिकल रिएक्शन के दौरान, ठीक है, जो नया सब्सटेंस बन रहा है वो होता है प्रोडक्ट, ठीक है। तो जो पार्ट लेते हैं वो होते हैं रिएक्टेंट्स और जिससे नया सब्सटेंस बनता है वो होते हैं प्रोडक्ट्स। उसके बाद है chemical reactions in everyday life. कहाँ कहाँ पे केमिकल रिएक्शंस होते हैं? जैसे कि कंबशन है, कोई आग जलाते हैं हम, वो वो भी क्या है, केमिकल रिएक्शन है, ठीक है। रस्टिंग है, जंग लग जाना, डाइजेशन है, हमारा खाना पचना, फोटोसिंथेसिस है जिससे जो फूड बनाते हैं लीव्स अपना, बैटरीज होती है जो हमारे सेल वगैरह होती है, फर्मेंटेशन होता है, सड़े गले से जल अल्कोहल वगैरह बनाते हैं, है ना, दारू वगैरह बनाते हैं, वॉशिंग, हाथ वगैरह धोना, बेकिंग, ठीक है। तो ये सारे जो एग्जाम्पल्स हैं वो किसके हैं, केमिकल रिएक्शंस के ही हैं, ठीक है। तो केमिकल कैसे पता लगेगा कि केमिकल रिएक्शन हुई है कि नहीं हुई है? तो उसकी कुछ इंडिकेटर्स हैं जो इंडिकेट करते हैं, जो ये हमें दिखाते हैं कि केमिकल रिएक्शन हुई है। कौन से कौन से हैं वो? जैसे चेंज इन कलर, या तो कलर बदल जाएगा, जैसे आपने कुछ बेक किया, आपने कुछ पकाया है, जैसे आप प्याज पकाते हो तो वो थोड़े थोड़े ब्राउन हो जाते हैं, तो कलर से पता लगता है कि केमिकल रिएक्शन हुई है। चेंज इन स्टेट, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, या फिर लिक्विड से सॉलिड, ऐसे कन्वर्ट हो जाए, स्टेट चेंज हो जाए, तो हमें पता लगता है कि केमिकल रिएक्शन हुई है। चेंज इन टेम्परेचर, टेम्परेचर बदल जाए, कोई चीज़ ठंडी है, मैंने उसको उबालने के लिए रख दिया, अब उसका टेम्परेचर बदल चुका है, अब वो बहुत गर्म हो चुकी है, तो वो भी क्या है, इसका मतलब केमिकल रिएक्शन हुई है। इवोल्यूशन ऑफ गैस, गैस कोई निकलती है, जैसे आपने कोई एक्सपेरिमेंट के दौरान कोई नई गैस आप निकल रही है, एच टू निकलती है, ठीक है, इसका मतलब केमिकल रिएक्शन हुई है, ठीक है। जैसे टेम्परेचर में भी आपने बहुत सारी रिएक्शंस के अंदर क्या होता है, हीट निकलती है। उसके बाद है ways of representing a chemical reaction. एक केमिकल रिएक्शन को किस तरीके से दिखाते हैं हम, जैसे आप उसको वर्ड में लिख लो पहले कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन मिला के क्या बनता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे जो है ये क्या है, रिएक्टेंट्स है, जो पार्ट ले रहे हैं रिएक्शन में, और जो नया सब्सटेंस बना है वो क्या है, प्रोडक्ट, जो हमेशा राइट हैंड साइड पे होता है। तो अब हमें इसको दिखाना, इसको हमें केमिकल इक्वेशन की फॉर्म में लिखना है। मैग्नीशियम क्या होता है, एम जी, ऑक्सीजन क्या होता है? O two मैग्नीशियम ऑक्साइड होता है एम लेकिन हमें इसको क्या करना पड़ेगा? यहाँ पे O2 है, यहाँ ऑक्सीजन दो है, लेकिन यहाँ एक था तो हमने आगे दो लगा दिया ताकि ऑक्सीजन दो बन जाए। लेकिन यहाँ से तो मैग्नीशियम भी दो हो गया तो मैग्नीशियम के आगे भी दो लगाना पड़ा। बैलेंसिंग इक्वेशन आप अपनी नेक्स्ट वर्कशीट में सीखेंगे, बैलेंस करने की इक्वेशन को बहुत ज़रूरी है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे ये क्या हो गए? रिएक्टेंट्स हो गए, और राइट हैंड साइड पे ये प्रोडक्ट्स हो गए। अब तो केमिकल इक्वेशन होती क्या है? तो a chemical reaction can be represented by a chemical equation. एक केमिकल रिएक्शन को हम केमिकल इक्वेशन की फॉर्म में लिख सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारे सिंबल्स या एलिमेंट्स या जो केमिकल फॉर्मूला हम लेते हैं रिएक्टेंट्स के और प्रोडक्ट्स के, उनकी और उनकी फिजिकल स्टेट भी लिखते हैं। वो सॉलिड में है, लिक्विड में है, गैस में, किस तरीके में है, ठीक है। जो नेसेसरी कंडीशंस है, जैसे टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, या फिर कोई कैटलिस्ट, कैटलिस्ट होता है जो रिएक्शन को बढ़ा देता है, तेज़ कर देता है, ठीक है। ये सब हमें लिखने होते हैं above the arrow between the reactants. जो हमारे रिएक्टेंट्स होते हैं ना, ये जो एरो होता है, इस एरो के ऊपर हमें लिखना होता है एक्स्ट्रा कुछ भी अगर हम टेम्परेचर, प्रेशर या कुछ भी मेंटेन करके चल रहे हैं, जैसे फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में सनलाइट और क्लोरोफिल लिखते हैं, जो इंपॉर्टेंट है वो हम एरो के ऊपर नीचे लिख देते हैं, ठीक है। तो जो किसके बीच में, रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स के बीच में है। तो अभी जो हमने लिखा था ऊपर मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, तो अगर मैग्नीशियम को बर्न करते हैं एयर में तो क्या बनता है? मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। Two M G plus O two क्या फॉर्म फॉर्म करता है? टू एम जी ओ। तो ये हमारी वर्कशीट यहाँ पे कंप्लीट होती है। अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स पे। तो आज की वर्कशीट में आपके ये फाइव क्वेश्चंस गिवन है, जिसको हम एक एक करके सॉल्व कर लेते हैं। आज की जो क्वेश्चंस है वो मैंने टाइप नहीं किए हैं, लिखे हुए हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो राइटिंग में, कोई वर्ड नहीं समझ में आ रहा तो कमेंट से आप मुझसे पूछ लेना, क्योंकि एक तो वर्कशीट्स भी कल नहीं आई थी, आज ही सुबह आई हैं, ऊपर से तबीयत भी थोड़ी सी डाउन है, तो मैंने आंसर सिर्फ आपकी नोटबुक पे लिख दिए हैं, ठीक है। कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ लेना। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, सिर्फ आंसर्स लिखिए, क्वेश्चन आप यहाँ से लिख लेना। How can we say that in a given change a chemical reaction has taken place? कैसे पता लगेगा कि uh, जो केमिकल रिएक्शन है हुई है वो? तो अभी अभी मैंने आपको बताया था कैसे पता लगेगा। आप लिखोगे answer number one, indicators that shows chemical reaction has taken place. वो कुछ इंडिकेटर्स होते हैं जिससे पता लगता है कि केमिकल रिएक्शन हुई है। कौन से कौन से? जैसे चेंज इन कलर, कलर बदल जाए, चेंज इन स्टेट, स्टेट बदल जाए, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से gas, change in temperature, temperature बदल जाए, एवोल्यूशन ऑफ गैस, कोई गैस नहीं निकल जाए, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये जो चार इंडिकेटर्स हैं जो हमें दिखाते हैं कि केमिकल रिएक्शन हुई है। तो ये हो गया हमारा आंसर नंबर वन। कोई डाउट फर्स्ट क्वेश्चन में? क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू है identify and write the chemical reactions from form from the given examples. नीचे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, आपको पहचानना है और केमिकल रिएक्शन लिखनी है। पहचानना क्या है कि ये केमिकल चेंज है, फिजिकल चेंज है। जैसे फोटोसिंथेसिस क्या है, केमिकल चेंज है। बॉइलिंग ऑफ वाटर, पानी उबालना, पानी को बेशक उबाल लो, रहेगा तो पानी ही ना, तो ये क्या हो जाएगा, boiling of water physical change है। टीयरिंग ऑफ पेपर, पेपर को फाड़ दिया आपने तो वो क्या है, एक फिजिकल चेंज ही तो है, पेपर को फाड़ने में भी पेपर ही रहेगा, है ना।
फॉर्मेशन ऑफ कर्ड, दही बनना, ये केमिकल चेंज है। दूध से दही बन गया, नया सब्सटेंस बन गया, तो ये क्या है, केमिकल चेंज है। तो चलिए लिखते हैं answer number two. A part है फोटोसिंथेसिस, तो फोटोसिंथेसिस के अंदर आप लिखोगे केमिकल चेंज है और उसकी रिएक्शन भी आपको लिखनी थी, तो लिखोगे six C O two six H two O in the presence of sunlight and chlorophyll it forms C six H twelve O six that is glucose plus में सिक्स ऑफ ऑक्सीजन। तो ये हो गया हमारा केमिकल रिएक्शन फोटोसिंथेसिस के लिए। ये भी हमने बता दिया है कि वो केमिकल चेंज है या फिजिकल चेंज है। Next is boiling of water. Boiling of water क्या है? बॉइलिंग ऑफ वाटर भी एक फिजिकल चेंज है जिसमें जो वाटर है वो दो सब्सटेंसेस से बना है, एच टू और ओ टू। तो बॉयल करने के बाद भी यही दो सब्सटेंसेस रहेंगे, ठीक है। वो बस फॉर्म बदल सकते हैं, सॉलिड से लिक्विड हो जाएंगे। जैसे आइस क्यूब है, आइस क्यूब से लिक्विड हो गया, पानी हो गया, और पानी से वो गैस फॉर्म में हो गया, स्टीम फॉर्म में हो गया। सिर्फ फॉर्मेशन चेंज होगी, लेकिन एलिमेंट्स तो यही रहेंगे ना, एच टू और ऑक्सीजन। चलिए नेक्स्ट है tearing of paper. Tearing paper फाड़ना क्या है? एक फिजिकल चेंज है, क्योंकि नया सब्सटेंस नहीं बना, आप लिख सकते हो यहाँ पे because no new substance is formed. Next is formation of curd क्या है? केमिकल चेंज है। क्यों केमिकल चेंज है? Because new substance lactic acid is formed, क्योंकि नया सब्सटेंस बना है लैक्टिक एसिड, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आंसर नंबर टू के चारों part. Clear? This is your question number two, first second third fourth चारों पार्ट हमने कर लिए हैं। नेक्स्ट है question number three. Question three is identify the reactants and products from the chemical equation. यहाँ से आपको रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स निकालने हैं, पहचानने हैं। तो देखो जो लेफ्ट हैंड साइड होते हैं वो होते हैं रिएक्टेंट्स और जो राइट हैंड साइड होते हैं वो होते हैं प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो बस थर्ड क्वेश्चन का ये छोटा सा ही आंसर होगा, हम लिख लेते हैं। कैसे लिखते हैं देखिए, this is your answer number three. C A C A three क्या फॉर्म करता है? C A O plus C O two. तो रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स बताने थे ना, तो रिएक्टेंट क्या है? C A C O three reactant है, और क्योंकि जो ये राइट हैंड जो लेफ्ट हैंड साइड में होते हैं वो होते हैं रिएक्टेंट, और जो राइट हैंड साइड में होते हैं वो क्या होते हैं? Product. C A O comma C O two क्या है? प्रोडक्ट्स है। उसके बाद है अगली इक्वेशन है हमारी C H four plus O two क्या फॉर्म करता है? ये फॉर्म करता है टू एच टू ओ। तो यहाँ पे हमारे पास जो रिएक्टेंट है वो क्या है? लेफ्ट हैंड साइड वाले क्या है? रिएक्टेंट है, और राइट हैंड साइड वाले क्या है? प्रोडक्ट्स हैं। तो सी ओ टू और एच टू प्रोडक्ट है, और सी एच फोर और ओ टू क्या है हमारे? रिएक्टेंट्स हैं। तो ये है आपका आंसर नंबर थ्री, ठीक है। छोटा सा क्वेश्चन था बिल्कुल। नेक्स्ट है question number four. Question four में आपको बताना है give one example of each, सबका एक एक एग्जाम्पल देना है। Chemical reaction showing evolution of gas, ऐसी एक केमिकल रिएक्शन लिखनी है जिसमें गैस निकल रही हो। Change in substance colour during a chemical reaction, ऐसी एक केमिकल रिएक्शन लिखनी है जिसमें जो सब्सटेंस है उसका कलर चेंज हो रहा हो। और तीसरा आपको ऐसी केमिकल रिएक्शन है showing in temperature, change in temperature, जिसमें टेम्परेचर चेंज हो रहा हो, ठीक है। तो ये तीनों फटाफट से हम लिख लेते हैं आंसर। ये क्वेश्चन आप यहाँ से लिख लेना, आंसर सिर्फ शो कर देती हूँ मैं आपको। ये है आपका आंसर नंबर फोर। ऐसी इक्वेशन लिखनी थी जिसमें आपकी गैस इवोल्यूशन, मतलब कोई गैस निकल रही हो, तो ये क्या है? एच टू, ठीक है। तो Z N plus H two S O four क्या फॉर्म करता है? Z N S O four plus एच टू क्या हो रही है? रिलीज हो रही है। तो ये हमारा एग्जाम्पल हो गया ऐसी केमिकल रिएक्शन का जिसके अंदर क्या हो रहा है? Evolution of a gas. Next है बी पार्ट, आपको ऐसा लिखना था, ऐसी केमिकल रिएक्शन लिखनी थी जिसमें जो सब्सटेंस है उसका कलर चेंज हो रहा हो। तो यहाँ पे जो आयरन है, जब हम उसको C U S O four जो ब्लू कलर का है, ठीक है, वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? F E S O four green colour में कन्वर्ट हो जाता है, सी यू अलग रह जाता है, ठीक है। तो ब्लू कलर था, ग्रीन कलर, कलर में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ऐसी केमिकल रिएक्शन का एग्जाम्पल जिसमें चेंज इन कलर हमें दिखाई दे रहा है। थर्ड है आपका ऐसी केमिकल रिएक्शन लिखनी थी जिसमें टेम्परेचर चेंज हो रहा हो। तो जब हम सी ए ओ और एच टू को मिलाते हैं तो सी ए ओ ओ एच का होल ट्वाइस बनता है। तो ये क्या है? एग्जाम्पल है चेंज इन टेम्परेचर वाली केमिकल रिएक्शन का। तो ये तीन केमिकल रिएक्शन आपको फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पार्ट में लिखनी है। क्लियर? ये हो गया फोर्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ है Anjali's mother forgot to keep the dough in the refrigerator during summers. जो अंजलि है उनकी मदर है, जो मम्मा है, उन्होंने गर्मियों में जो आटा है ना भिगो के रखा है वो रेफरी वो फ्रिज में रखना भूल गई उनको। तो in the morning some changes were observed in the kneaded dough. तो उन्होंने देखा जब सुबह उठकर कि उसमें कुछ वो अलग तरीके का हो चुका था सुबह तक। आर दिस चेंजेस फिजिकल और केमिकल? तो वो चेंजेस कैसे हैं, फिजिकल है या फिर केमिकल है, बताइए। तो फिफ्थ का आंसर आप लिखोगे वो केमिकल चेंज है, क्योंकि जो उस पर बैक्टीरियाज बन रहे हैं, जो उस पर, जैसे फूई सी लग जाती है, इस तरीके का हो जाता है, ठीक है। तो वो नया सब्सटेंस बनता है, वो उसका कलर चेंज कर देता है, हल्का हल्का काला सा पड़ जाता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, केमिकल चेंज होता है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे फाइव क्वेश्चंस आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.